हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोबारा आप लोगों को स्वागत है। मैंने देखिए मेरे चैनल में मैंने ऑलरेडी फोर्कलिफ्ट के ऊपर सवाल जवाब बनाए हैं, छोटी गाड़ी के ऊपर मैंने टिप्स दिया हुआ है। तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि बड़ी गाड़ी के ऊपर भी सर आप एक वीडियो बनाने के लिए, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो बड़ी गाड़ी के ऊपर मैं एक वीडियो बना सकूँ। तो देखिए मैं इस मैं पूरा टिप्स आपको बताऊंगा कि बड़ी गाड़ी में कैसे पास होना है आपको। तो मैं आपको बस इतना बताना चाहता हूँ, देखिए बड़ी गाड़ी में क्या होता है, छोटी गाड़ी और बड़ी गाड़ी के मिक्स सवाल होते हैं। मतलब छोटी गाड़ी के भी सवाल आएंगे, बड़ी गाड़ी के टेक्निकल सवाल होते हैं, बड़ी गाड़ी के अलग से सवाल होते हैं। तो इस वीडियो को देखने से पहले, बाद में नहीं, पहले आप लोग मैंने जो छोटी गाड़ी का बनाया हुआ है आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। R T A signal test छोटी गाड़ी का होगा, एल एम बी का, आप उसको देखिए। उसको देखने के बाद ही ये वीडियो देखना, तभी आपको हेल्प मिलेगा, ठीक है, क्योंकि मिक्स सवाल होते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया। तो शुरू करने से पहले मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ, बड़ी गाड़ी में कौन-कौन से गाड़ियाँ आती हैं, हैवी truck और हैवी बस। तो दोनों के सवाल जो होते हैं वो मिक्स सवाल होते हैं, छोटी गाड़ी के और हैवी truck हैवी बस। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था छोटी गाड़ी में कि टोटल 40 सवाल होते हैं, जिसमें से 35 सवाल होते हैं और 5 होता है वीडियो। उस 40 में से टोटल कितने नंबर चाहिए पास होने के लिए आपको? 30 नंबर चाहिए पास होने के लिए। तो देखिए मैंने आप लोगों को ट्रैफिक साइंस के बारे में ऑलरेडी बता दिया है मेरे दूसरे वीडियो में, जो कि छोटी गाड़ी के ऊपर मैंने बनवा-, बनाया था। तो कुछ साइंस ऐसे हैं जो छोटी गाड़ी में नहीं है, ये बड़ी गाड़ी के अलग सवाल हैं। तो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। देखिए जो पहला है इसे हम बोलते हैं बड़ा गाड़ी ममनू है, और जो दूसरा है इसे हम बोलते हैं बड़ा गाड़ी मुड़ना मना है। अब इसमें फ़र्क आपने देखा, ये जो बड़ा गाड़ी truck बना हुआ है ये गोल राउंड में है, और ये बड़ा गाड़ी जो है ये एक बॉक्स के अंदर बना हुआ है। तो जो राउंड में होता है उसका मतलब है बड़ा गाड़ी आगे जाना ममनू है, और जो बॉक्स में होता है बड़ा गाड़ी मुड़ना मना है। आपसे सवाल ऐसे आएगा, बड़ा गाड़ी मुड़ना मना है कौन सा है, ये तीनों दिखा के आपसे पूछेंगे, तो आपको बस करेक्ट आंसर में लगाना है। ये तीसरा जो है इसका मतलब है बड़ा गाड़ी स्लो लेन में ही ट्रैवल कर सकती हैं। मतलब आपको मैंने बताया था शायद, देखिए जो लेफ्ट लेन होते हैं उसे हम बोलते हैं फास्ट लेन, जो राइट लेन होते हैं हम उसे बोलते हैं स्लो लेन। तो बड़ी गाड़ियां कौन से लेन में जाती हैं, लेफ्ट फास्ट लेन में या स्लो लेन में जाती हैं? स्लो लेन में जाती हैं। तो ये देखिए कट लग रहा है, इसका मतलब बड़ा गाड़ी लेफ्ट लेन में नहीं जा सकता, या हम ऐसे बोल सकते हैं बड़ा गाड़ी स्लो लेन में ही जा सकता है। अगला देखिए, ये दोनों तस्वीरें जो हैं ये हाइट के ऊपर हमें बताते हैं। ये एक रोड की हाइट होती है, ये पुल के नीचे आपको मिलता है, ये टनल के नीचे मिलता है। तो इसमें भी हाइट है 4.2 लिखा है, मगर ये गोल में है। इसमें भी हाइट है मगर 4.2 है, मगर ये त्रिकोण में है, ट्रायंगल शेप में है।
तो जैसे कि मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था, जो गोल होता है उसका मतलब जो रोड की हाइट है इतना है, इसके ऊपर की गाड़ियाँ नहीं जा सकती। और ये हो गया त्रिकोण में, मतलब इससे ज़्यादा जो हाइट की गाड़ियाँ हैं वो नहीं जा सकती। मगर किधर है वो रोड का हाइट? आगे, आगे आने वाला है, आपको खबरदार कर रहा है। तो एग्जाम में ऐसे सवाल आएगा, इनमें से कौन सा इशारा आपको खबरदार करता है कि सड़क की ऊंचाई आगे इतना है? तो जाके ये वाला मत लगा, लगा देना आंसर में, आपको यही लगाना है त्रिकोण वाला। तीसरा है ये चौड़ाई है, देखा ये देखा आपने, ये हाइट होते हैं ऊपर नीचे, ये साइड में होती है चौड़ाई। तो सवाल एग्जाम में आएगा इनमें से कौन सा इशारा बताता है कि बड़ी और चौड़ी गाड़ियों का जाना ममनू है, तो आपको ये वाला इशारा आंसर लगाना है। ठीक है, अब ये तीनों इशारे आपसे दिखा के पूछेंगे इनमें से बड़ी गाड़ी का पार्किंग का इशारा कौन सा है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ये वाला लगा दो, ये तो लोडिंग अनलोडिंग के लिए है। मगर पार्किंग जैसे आप सुनोगे ये पी देखना है, ये भी पी है, ये भी पी है, मगर बड़ा गाड़ी का निशान किधर है, देखा आपने एक छोटा सा ट्रक बना हुआ है, ये है, तो आपका आंसर ये होना चाहिए। अब ये देखिए, ये सवाल कैसे आएगा, आपसे पूछा जाएगा इनमें से कौन सा इशारा बताता है कि बड़ा गाड़ी, बड़ी गाड़ियां इस टाइम में ही जा सकती हैं। टाइम किधर लिखा है, ये टाइम, बस ये आंसर लगा देना। अब ये थोड़ा टेढ़ा सा सवाल है, इसमें मैंने आपको बताया था ये मैक्सिमम स्पीड होता है 120 छोटा गाड़ी का हाईवे में, ये 80 बड़ा गाड़ी का मैक्सिमम स्पीड है, मैक्सिमम स्पीड सबसे ज़्यादा। तो सवाल ऐसे आएगा, इस रफ्तार में बड़ी गाड़ी के रफ्तार के बारे में क्या बताया हुआ है स्पीड लिमिट साइन में। पहला जवाब आएगा दोनों गाड़ियों के रफ्तार में बारे में बताया हुआ है। दूसरे में लिखा रहेगा बड़ा गाड़ी के मिनिमम कम रफ्तार के बारे में बताया हुआ है। तीसरे में लिखा रहेगा बड़ा गाड़ी के मैक्सिमम ज़्यादा रफ्तार के बारे में बताया हुआ है। तो हम पहला जवाब पढ़ेंगे दोनों गाड़ी, मगर हमसे सवाल में क्या पूछा है, बड़ा गाड़ी का रफ्तार पूछा है। तो क्या है बड़ा गाड़ी का, मिनिमम है मैक्सिमम? मैक्सिमम ज़्यादा रफ्तार, 80 जो होता है ज़्यादा होता है मैक्सिमम, और मिनिमम 60 होता है। ठीक है, तो ट्रैफिक साइंस यहाँ पर ख़त्म हो गए, मगर आपको मेरी छोटी गाड़ी के ट्रैफिक साइन देखना तभी आपको ये समझ में आएंगे। देखो मैं दोबारा बता रहा हूँ, जब तक वो वीडियो नहीं देखोगे आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आएगा, और ये दोनों वीडियो देखना ज़रूरी है। आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, मैंने लिंक दिया हुआ है, या मेरे वीडियो सेक्शन में आके छोटी गाड़ी का वीडियो ज़रूर देखिए। मैं सबसे पहले आपको ट्रक के बारे में मैं आपको बताता हूँ। ट्रक जो होता है ट्रेलर, यहाँ हम बोलते हैं ट्रेला, इसके दो हिस्से होते हैं, एक आगे का हिस्सा है जिसे कि हम बोलते हैं प्राइम मूवर, एक पीछे का हिस्सा है जिसे कि हम बोलते हैं ट्रेलर या सेमी ट्रेलर। तो इसके ऊपर एग्जाम में बहुत सारे सवाल आते हैं। प्राइम मूवर जहां पर ड्राइवर बैठता है, ट्रेलर या सेमी ट्रेलर पीछे का जो हिस्सा होता है, इसमें क्या होता है, सामान होता है। अब इसके ऊपर एग्जाम में बहुत सारे सवाल आते हैं, मैं एक एक करके आपको पढ़ाऊंगा, तो आप पूरा वीडियो देखिए, स्किप नहीं करिए। तो मैं एक एक करके आगे आपको बताता जाता हूँ, ठीक है।
तो हम एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए, मैं आपको पढ़ाऊंगा इस तस्वीर में क्या लिखा है। लोड। लोड का मतलब होता है सामान। आपको मालूम है बड़ी गाड़ी में, हैवी truck में सामान हम रखते हैं, तो उसके बारे में हमें जानकारी बहुत ज़रूरी है। उसके ऊपर एग्जाम में कम से कम आरटीए के पास टोटल पंद्रह सवाल हैं सामान के ऊपर। तो मैं एक एक करके आपको एक रफ आइडिया दे देता हूँ क्या क्या पूछ सकते हैं। जैसे कि आपसे पूछा जाएगा, आपकी बड़ी गाड़ी एक साइड में झुक रही है, क्या वजह हो सकती है? तो इसका लोड ज़्यादा होने से हो सकता है, या टायर फटने की वजह से हो सकता है, या किसी भी कारण हो सकता है। तो इसका जवाब है किसी भी वजह से हो सकता है। फिर एक सवाल आता है, क्या बड़ी गाड़ी में लोड रखते टाइम हैंडल करना, उसको संभालना मुश्किल है? जी हाँ, हर हालात में हमें मुश्किल होता है बड़ी गाड़ी में लोड रखते हैं तो। अब देखिए, एक बड़ी गाड़ी में मैं आपको truck बताता हूँ। बड़ी गाड़ी में एक सवाल आता है, लोड मतलब सामान कहाँ रखना चाहिए? हमेशा ध्यान रखना, आपसे पूछेंगे आगे पीछे या बीच में, आपका आंसर होना चाहिए बीच में या फिर नीचे, बॉटम। क्या होना चाहिए? सामान भारी आइटम में हम कहाँ रखते हैं? बीच में या नीचे रखना चाहिए हमेशा, ठीक है। हमें एक सामान को क्यों सही से सुरक्षित तरीके से रखना चाहिए? क्योंकि रोड पे आपको पता है बहुत सारी गाड़ियां जा रही होती हैं, उनके ऊपर कोई खतरा ना बन सके, इसलिए हमें हमेशा सामान को सुरक्षित रखना चाहिए, महफूज रखना चाहिए। एक लोड गाड़ी का जो हाइट होता है और लोड का जो हाइट है, हम कहाँ से नापते हैं? एग्जाम में पूछा जाएगा। उसका आंसर है ज़मीन से। हमेशा हाइट हम कहाँ से नापते हैं? ज़मीन से नापते हैं। अगला सवाल यह है कि बड़ी गाड़ी में लोड रखते टाइम आपको क्या क्या देखना होता है? पहले जवाब में लिखा रहेगा हाइट और उसकी चौड़ाई, दूसरे में लिखा रहेगा पहिए का और एक्सल का लोड लिमिट, तीसरे में लिखा रहेगा तमाम चीज़ें। आपका जवाब होना चाहिए तमाम, मतलब सब चीज़ें हमें देखना चाहिए गाड़ी में लोड रखते टाइम। हमें एक लोड के हाइट के बारे में क्यों पता होना चाहिए? ऊंचाई के बारे में, कि ऊंचाई के बारे में क्यों पता होना चाहिए? एक कम ऊंचाई वाले पुल के नीचे जाने के लिए, या हम बोल सकते हैं पुल के नीचे जाने के लिए हमें ऊंचाई के बारे में, सामान की ऊंचाई के बारे में पता होना चाहिए। जब हम बड़ी गाड़ी में लोड रखते हैं, सामान रखते हैं, तो ये चीज़ें कवर नहीं होनी चाहिए। क्या? लाइट, नंबर प्लेट और शीशे, ये तीनों कवर नहीं होनी चाहिए। लाइट कवर हो गया तो क्या होगा, आपको दिखाई नहीं देगा। नंबर प्लेट भी नहीं कवर होना चाहिए और शीशा भी कवर नहीं होना चाहिए। जब आप लोड रखते हो तो ऐसा है तो महफूज नहीं है। कैसा? अगर स्लिपरी है, मतलब फिसलन भरी जगह है और उसमें ग्रीस लगा है तो वो महफूज नहीं है। जब एक लोड को, एक सामान को हम महफूज तरीके से कैसे रख सकते हैं? सामान को इस तरह रखिए जिससे कि वो नीचे गिरे नहीं या हिले डुले नहीं। एक सामान को सही से रखने के लिए भारी आइटम हमें कहाँ रखना चाहिए? बीच में, ना आगे ना पीछे। हमें कहाँ रखना चाहिए? एक सेंटर में, बीच में रखना चाहिए। सामान में जब हम रस्सियां बांधते हैं तो यहाँ पे नहीं लगना चाहिए। कहाँ पर? कोई पैनी चीज में। पैनी चीज में लग गए तो क्या होगा, रस्सियां कट जाएंगी। तो इसलिए कोई पैनी चीज़ों में रस्सियां नहीं लगनी चाहिए।
जब हम सामान भरा ट्रक ले जाते हैं तो हमें गियर कब चेंज करना होता है? एक पहाड़ उतरने के बाद या पहले? पहले। उसे उर्दू में हम बोलते हैं कब्ल, पहले, ठीक है। अब देखिए अगला ये जो है ब्रेक के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा आपके गाड़ी में कितने टाइप के ब्रेक होते हैं। एक होता है एयर ब्रेक, मतलब हवा के प्रेशर वाला ब्रेक, एक होता है हाइड्रोलिक ब्रेक, ठीक है। दो टाइप के ब्रेक होते हैं, एयर ब्रेक और हाइड्रोलिक ब्रेक। फिर एक ब्रेक होता है, आपसे पूछा जाएगा फैंड ब्रेक का इस्तेमाल कब करना चाहिए? बारिश के टाइम पे। कब करना चाहिए? फैंड ब्रेक मतलब पंखों वाला ब्रेक बारिश के टाइम पे करना चाहिए। अब मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। जैसे कि पहला सवाल आपसे पूछा जाएगा, अगर आपकी गाड़ी में एयर ब्रेक है तो ब्रेक कम कब काम करता है? जैसे ही हम पेडल पे पैर दबाते हैं उसी के तुरंत देर बाद ये ब्रेक काम करने लग जाता है, एयर ब्रेक। एयर ब्रेक और हाइड्रोलिक ब्रेक में से एयर ब्रेक हमें कब दबाना चाहिए? हाइड्रोलिक ब्रेक से पहले। ज़्यादातर ब्रेक क्यों ख़राब हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं? क्योंकि उसकी मरम्मत सही से नहीं करते हम, उसकी मेंटेनेंस हम सही से नहीं करते, इसलिए ज़्यादातर ब्रेक ख़राब हो जाते हैं। एग्जाम में पूछा जाएगा अगर हाइड्रोलिक ब्रेक फेल हो गया तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? अगर जवाब में मैं आपको टिप्स बताता हूँ, ऐसे तीन चार सवाल आते हैं, ब्रेक फेल हो गया आपको क्या करना चाहिए। मैं आपको टिप बताता हूँ कि अगर उस जवाब में तीन जवाब होते हैं जैसे कि आपको पता है, तो उस जवाब में लिखा है गियर को कम करो, तो आंखें बंद करके उस आंसर में दबा देना। दो सवाल ऐसे हैं, उसका जवाब अलग है, वो मैं आपको आगे आगे बताऊंगा। अगर आपके पास सवाल आता है कि ब्रेक फेल हो जाता है, जैसे कि इसमें लिखा है हाइड्रोलिक ब्रेक फेल हो जाता है, सबसे आपको क्या करना चाहिए? गियर को कम करिए, नीचे वाले गियर में डालिए। अगला सवाल, अगर एयर ब्रेक फेल हो गया आपको क्या करना चाहिए? सेम आंसर, गियर को कम करिए, नीचे करिए। अब एक सवाल आता है हाइड्रोलिक ब्रेक में से प्रेशर कम हो गया, क्या करना चाहिए? अब इसके जवाबों में ये नहीं लिखा कि गियर को कम करना चाहिए, इसलिए जवाब होना चाहिए ब्रेक को पंप करना चाहिए। फिर एक सवाल आता है हाइड्रोलिक ब्रेक में से बहुत ज़्यादा प्रेशर ख़त्म हो गया है, तो इसका जवाब है आपको बच निकलने का रास्ता ढूंढना चाहिए, खरोच का रास्ता मतलब बच निकलने का रास्ता आपको ढूंढना चाहिए। ब्रेक कब खराब होने के चांस हैं? कंटिन्यूस हैवी ब्रेक, कंटिन्यूस भारी ब्रेक मारने से ब्रेक खराब होने के चांस हैं। अगर आप ब्रेक मार रहे हो और आपकी गाड़ी फिसल जाए तो आपको ब्रेक जल्दी रोकना चाहिए। क्यों? आपके पूरे गाड़ी के ट्रैक्शन को रोकने के लिए। अब एग्जाम में देखिए टायरों के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं। तो एक सवाल आता है, दो सवाल आते हैं बल्कि, टायरों में कम हवा क्या हो सकता है? टायरों में आग लगने का चांस ज़्यादा है और गाड़ी को हैंडल करना भी मुश्किल है। समझ में आ गया? फिर दूसरा सवाल आता है, गाड़ी में आग लगने की वजह क्या है? सेम जवाब उल्टा सोचिए, टायरों में कम हवा होना। टायरों के बीच में पत्थर या मिट्टी घुस जाता है तो क्या हो सकता है? गाड़ी का बैलेंस या पहियों का बैलेंस बिगड़ जाता है। क्या टायरों के बीच की जगहों को क्या हमेशा चेक करना चाहिए? जी हाँ, तमाम हालत में हमें चेक करना चाहिए। टायरों के चारों तरफ जो नट्स होते हैं, आपने देखे होंगे, उसके चारों तरफ जंग लग जाए, जंग मतलब रस्ट, जंग लग जाए तो आपको क्या हो सकता है? नट ढीले हो सकते हैं। टायर फेल हो गया कैसे पता चलेगा? लाउड बैंग मतलब एक जोर का धमाका होएगा। आपने देखा होगा रास्ते में जाते टाइम जोर का धमाका होता है, इसका मतलब टायर फेल हो गया। टायर फेल होने कैसे पता चलेगा आपको? आपको इर्ताश पैदा होएगा गाड़ी में। इर्ताश मतलब वाइब्रेशन, थरथराहट बोलते हैं, वाइब्रेशन या इर्ताश पैदा हो सकता होएगा। अगर आपके गाड़ी में, ट्रक में दस पहिए हैं तो ऐसा है तो चलेगा। कैसा? पहले जवाब में लिखा रहेगा आगे के सारे टायर में डैमेज ना हो, दूसरे जवाब में लिखा रहेगा पीछे का एक टायर ख़राब हो जाए मुश्किल नहीं, तीसरे में जवाब में लिखा रहेगा एक भी टायर ख़राब नहीं होना चाहिए। तो आपका आंसर होना क्या होना चाहिए? एक भी टायर ख़राब नहीं होना चाहिए। क्या टायरों के बीच की जगहों में हमें चेक करना क्यों ज़रूरी होता है? क्योंकि टायरों के बीच की जगह में पत्थर या मिट्टी घुस सकते हैं, जिससे कि टायर ख़राब हो सकते हैं। अब देखिए ये तस्वीर आप गौर से देखिए, आपने देखा होगा प्राइम मूवर और ये ट्रेलर है। इसको हम जोड़ने के लिए हम बोलते हैं इंग्लिश में कपलिंग, और इसको जुदा करने के लिए हम इसे बोलते हैं अनकपलिंग। उर्दू में हम बोलते हैं मुंसलिक करना और जुदा करना। मुंसलिक करना मतलब कपलिंग करना, जोड़ना, और अनकपलिंग मतलब जुदा करना। तो इसके ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि बहुत ध्यान से सुनना, ये बहुत ज़रूरी है। पहला एक सवाल आता है कि जब हम पीछे वाले आर्टिकुलेटर मतलब जुड़ी हुई गाड़ियों को जब हम जुदा करते हैं तो टर्नटेबल का, टर्नटेबल देखो ये होता है टर्नटेबल, इसमें से प्रेशर हम कैसे रिलीज़ करेंगे? इसका जवाब है हल्का सा प्राइम मूवर को रिवर्स करो, पीछे की तरह लो, तो उसमें से प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा, निकल जाएगा। फिर एक सवाल आता है, जब हम प्राइम मूवर को ट्रेलर से जुदा करते हैं तो कैसे होना चाहिए? उसका जवाब है आगे का हिस्सा उठा हुआ नहीं होना चाहिए, मतलब प्राइम मूवर उठा हुआ नहीं होना चाहिए और वो ज़मीन में छूना चाहिए। प्राइम मूवर को हम ट्रेलर से जोड़ते हैं, मुंसलिक करते हैं, तो हमें क्या चेक करना चाहिए? उसका जवाब में ऐसा लिखा होएगा, देखिए उसके नीचे जाके देखिए, उसके जबड़ों में देखिए, जबड़े समझते हो, उसके जौ, उसके जबड़ों में देखिए और चारों तरफ देखिए, तो हमें पता चलेगा वो जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ है। ट्रेलर ब्रेक कब इस्तेमाल करना चाहिए? ट्रेलर ब्रेक का इस्तेमाल हम ट्रेलर को मुंसलिक करने और जुदा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, मतलब कपलिंग अनकपलिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं ट्रेलर ब्रेक का। जब हम अनकपलिंग करते हैं मतलब जुदा करते हैं, तो प्राइम मूवर को ट्रेलर से कैसे जुदा करेंगे? हमें तब तक आगे ले जाना चाहिए जब तक सेमी ट्रेलर स्किड प्लेट से अलग ना हो जाए, जब तक हमें आगे ले जाना चाहिए।
प्राइम मूवर को सेमी ट्रेलर के साथ जोड़ते टाइम ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। दो चीज़ें हमें इसके बीच में जोड़ते टाइम लगाना चाहिए। क्या? किंग पिन और टर्न टेबल। क्या बोलते हैं हम इसे? किंग पिन और टर्न टेबल, घुमाने वाला टेबल, उर्दू में हम बोलते हैं घुमाने वाला टेबल, भूलना नहीं इसे। और दो चीज़ें और होती हैं, हम उसे जोड़ते हैं, उसको हम बोलते हैं, दो केबलें जोड़ते हैं, उसे हम बोलते हैं एयर केबल और इलेक्ट्रिकल केबल। अगला सवाल है, जब हम सेमी ट्रेलर को जोड़ते हैं तो हमें कहाँ देखना चाहिए? पहले जवाब में लिखा रहेगा लेफ्ट का शीशा, लेफ्ट का कोना, लेफ्ट का पहिया देखना चाहिए। दूसरे जवाब में लिखा रहेगा राइट का पहिया, राइट का कोना, राइट का शीशा देखना चाहिए। मगर तीसरे जवाब में लिखा रहेगा दोनों कोने, दोनों पहिए और दोनों शीशे देखने चाहिए। तो आपका आंसर है दोनों देखना चाहिए। जब हम जोड़ते हैं तो हमें क्या-क्या देखना चाहिए? सब चीज़ें, तमाम चीज़ें देखना चाहिए। वो टूटा टूटा है या नहीं टूटा है या फिट तो नहीं हो गया, ये सब चीज़ें हमें देखना चाहिए, दोनों चीज़ें देखना चाहिए। जब प्राइम मूवर को हम ट्रेलर के साथ जोड़ते हैं तो उसका ब्रेक लाइन कैसे चेक करेंगे? उसका जो लेंथ होता है वो टाइट होना चाहिए, वो कसा हुआ होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, वो निकल जाएगा। जब हम प्राइम मूवर और ट्रेलर का हम जांचते हैं कि वो जुड़ा है, कैसे जांचेंगे? हमें जब तक उसके नीचे जाके नहीं देखना चाहिए जब तक वो प्राइम मूवर के साथ जुड़ा नहीं हो, मतलब जुड़ा हुआ होना चाहिए, नहीं तो हमें नहीं देखना चाहिए। उसका जवाब वो है। देखिए मोड़ के ऊपर एग्जाम में बहुत सारे सवाल आते हैं। जैसे कि एक सवाल आता है, आपको हमेशा ध्यान रखना, लेफ्ट में मोड़ने के लिए गाड़ी कहाँ से मोड़ना चाहिए? बीच में से, थोड़ा सा साइड से, या राइट में से, दाएँ साइड से। हमेशा ध्यान रखना, ये तस्वीर देखिए आप, लेफ्ट में हमें बड़ी गाड़ी में क्या होता है, पीछे ट्रेलर हो सकता है, तो हमें बहुत ज़्यादा जगह चाहिए गाड़ी को मोड़ने के लिए, तो इसलिए हमें थोड़ा सा राइट ले जाके, मतलब लेफ्ट में मोड़ने के लिए कहाँ से मोड़ना है, थोड़ा सा दायां ले जाके हमें मोड़ना चाहिए। ध्यान रखना, इसके ऊपर दो सवाल आते हैं एग्जाम में। हमें मोड़ मोड़ते टाइम क्या देखना चाहिए? गाड़ी की लंबाई, गाड़ी की चौड़ाई, या दोनों चीज़ें? दोनों चीज़ें देखनी चाहिए। गाड़ी की लंबाई भी, मोड़ की चौड़ाई भी हमें देखना चाहिए। हमें एक लेफ्ट में बहुत ज़्यादा मोड़ना है तो हमें उसका कट कैसे मारना चाहिए? एक बहुत ज़्यादा कट मारना चाहिए। बड़ी गाड़ी को कैसे कट मारना चाहिए? छोटी गाड़ी से ज़्यादा मारना चाहिए। तो बहुत आसान सवाल है। जब हम लेफ्ट की तरफ बड़ी गाड़ी को मोड़ मोड़ते हैं तो हमें ये चीज़ें ज़रूर याद ध्यान रखना है। क्या हमें पीछे की साइड में बहुत ज़्यादा जगह छोड़ना चाहिए। अब देखिए रिवर्सिंग के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, रिवर्स करने के ऊपर। जैसे कि एक सवाल आता है कि रिवर्स करने से पहले आपको अपने लाइन को कैसे चेक करना चाहिए। पहले जवाब में लिखा रहेगा सारे शीशे देखो और कैप से झाँक के देखो, दूसरे शीशे दूसरे में लिखा रहेगा सारे शीशे देखो, तीसरे में लिखा रहेगा कैप से उतर कर देखो। तो उसका जवाब होना चाहिए, देखिए बड़ी गाड़ी हमें पीछे का पता नहीं चलता है, इसलिए सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, कैप से उतर कर देखना चाहिए।
फिर एक सवाल आता है, अगर आपको लेफ़्ट की तरह रिवर्स करना है तो आपको कहाँ देखना चाहिए? लेफ़्ट का शीशा, दूसरे जवाब में लिखा रहेगा लेफ़्ट और राइट का शीशा, तीसरे जवाब में लिखा रहेगा लेफ़्ट का शीशा भी देखना चाहिए और खिड़की से बाहर झाँक के भी देखना चाहिए। तो उसका जवाब वही है, लेफ़्ट का शीशा भी देखिए और खिड़की से बाहर झाँक के देखिए। अगर रिवर्स करते टाइम आपके साथ कोई हेल्पर खड़ा है तो उसे कहाँ रहना खड़ा होना चाहिए? जहाँ पर आप उसे देख सकें और उसका जो सिग्नल है वो आप सही से देख सकें, उस जगह में उसको खड़ा होना चाहिए। हमें रिवर्स करते टाइम आराम से रिवर्स करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम स्टीयरिंग में कोई गलतियाँ करते हैं मुड़ते टाइम तो हम उसे सुधार सकें, इसलिए हमें आराम से रिवर्स करना चाहिए। अब अगला सवाल है, देखिए इस, ये देखा आपने त्रिकोण की तरह दिख रहा है, इसे हम बोलते हैं त्रिकोण भी बोलते हैं या इंग्लिश में हम इसे बोलते हैं रिफ्लेक्टिव ट्रायंगल, या उर्दू में हम बोलते हैं इसे मुसल्लस। ये हमें, हम इसे कहाँ रखते हैं? जब गाड़ी हमारी ख़राब हो जाती है तो हम गाड़ी के पीछे रखते हैं। हमने छोटी गाड़ी में सीखा था कितने मीटर के फासले में रखना चाहिए, पचास मीटर, चालीस या तीस। उसका जवाब क्या था? पचास मीटर फासले में रखना चाहिए। और बड़ी गाड़ी में इसके ऊपर छः सवाल कुछ आते हैं, तो एक सवाल मैं आपको बताता हूँ। एक सवाल आता है कि अगर आपकी बहुत बड़ी गाड़ी है, दो पॉइंट पाँच टन से ज़्यादा बड़ी गाड़ी है और वो ख़राब हो जाए तो आपको ये कहाँ रखना चाहिए? पहले जवाब में लिखा रहेगा 200 मीटर, दूसरे जवाब में लिखा रहेगा 200 मीटर जहाँ पे विजिबल नहीं है, तीसरे जवाब में लिखा रहेगा 200 मीटर जहाँ पे लाइट नहीं है और 100 मीटर जहाँ पे ड्राइवर देख नहीं सके। तो इसका जवाब वही होना चाहिए जिसमें ज़्यादा लिखा है 200 और 100 वाला आंसर। फिर एक सवाल आता है, छोटे वाले जो ट्रैफिक वार्निंग सिग्नल होते हैं उसे रात में किसे कैरी करना चाहिए? जुड़े हुए गाड़ियों को, सब सभी बड़ी भारी गाड़ियों को या 4.5 टन से ज़्यादा गाड़ी को? जवाब है सारी भारी गाड़ियों को ये रखना चाहिए। आपने देखा होगा सामान ले जाते टाइम उसके पीछे एक छोटा सा वार्निंग सिग्नल रखा रहता है, रिफ्लेक्टिव चमकता है वो रात को, तो सारी भारी गाड़ियों को ये लेके घूमना चाहिए। फिर एक सवाल आता है आपकी, अगर भारी गाड़ी जो है रात को ख़राब हो जाती है एक कंपनी के पास, तो आपको ये कहाँ रखना चाहिए त्रिकोण? एक आगे, एक पीछे, एक साइड में, एक रोड के सेंटर में, मतलब सब जगह रखना चाहिए। अगर आपकी 2.2 मीटर से चौड़ी गाड़ी है और रात को ख़राब हो जाए तो ट्रैफिक से खतरे से बचने के लिए आपको ये त्रिकोण कहाँ रखना चाहिए? ये खाली त्रिकोण ही नहीं रखना होता है, आपको सारी लाइटें जलाना चाहिए। उस जवाब में लिखा रहेगा सब लाइट स्विच ऑन करो, तो उसका जवाब वही होना चाहिए। फिर एक सवाल आता है, एक रात है उसमें अगर आपकी बड़ी बड़ी गाड़ी ख़राब हो जाए तो ये रिफ्लेक्टिव त्रिकोण है कितने मीटर के फासले पर रखना चाहिए? 500, 200, 100। उसका जवाब आपको लिखना चाहिए 200 मीटर। फिर एक सवाल आता है, अगर आपकी गाड़ी ब्रेक डाउन हो जाती है तो ये रिफ्लेक्टिव ट्रायंगल हमें क्यों इस्तेमाल करना चाहिए? इसलिए इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि आगे जो ट्रैफिक है या पीछे जो ट्रैफिक है उसमें हम खतरा ना बन सकें, इसलिए हमें इस्तेमाल करना चाहिए।
अब देखिए, कुछ मैं ज़रूरी चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ। अभी तो मैंने कुछ पॉइंट्स आपको बताए हैं, मगर कुछ और ज़रूरी पॉइंट्स हैं जिसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा थकावट के ऊपर या कोल्ड कोल्ड माने जुकाम के ऊपर कुछ सवाल आते हैं। जैसे कि आपसे एक सवाल आता है कि सबसे बेहतर तरीका कौन सा है जब आप ट्रिप में जा सकें, तो उसका जवाब होना चाहिए जब हम नॉर्मली आप जगे हुए हो तब आपको ट्रिप की सवारी करनी चाहिए। एक रेस्ट पीरियड में अपने अंगूठों को छूना चाहिए, इससे क्या हो सकता है? आपको जगह रहने में मदद मिल सकती है। ड्राइविंग करते टाइम आपको नींद आने की वजह क्या है? क्योंकि आपने जुकाम की दवा ली थी, इस वजह से आपको नींद आ सकती है। हमें एक लंबे टाइम में जाने से पहले ब्रेक कब लेना चाहिए? थकने से पहले, थकावट होने से पहले हमें ब्रेक ले लेना चाहिए। एक लंबे सफ़र में थकावट से बचने के लिए आपको क्या खाना चाहिए? आपको फ्रूट चाहिए, फल फल खाना चाहिए। उसमें लिखा रहेगा बर्गर खाओ, पास्ता खाओ, फल खाओ, तो आपका जवाब होना चाहिए फल खाना चाहिए। आप एक लंबे सफ़र में जा रहे हो और आपको जुकाम है, तो सबसे अच्छा तरीका क्या है? पहले जवाब में लिखा रहेगा जुकाम की दवा खा ले, दूसरे में लिखा रहेगा थोड़ा सा ब्रेक ले ले बाद में, तीसरे में लिखा रहेगा उसी जुकाम के साथ गाड़ी चलाएं। तो आपका जवाब होना चाहिए उसी जुकाम के साथ गाड़ी चलाएं, नहीं तो क्या होगा, आप जुकाम की दवा खाएंगे फिर से आपको नींद आ सकती है। तो इसलिए आपको क्या करना है, उसी जुकाम के साथ गाड़ी चलाना है। एक लंबे ट्रिप में जाते टाइम आपको चौकन्ना रखने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है? आपको ट्रिप स्टार्ट होने से पहले अच्छी तरह नींद पूरी कर लेनी चाहिए, जिससे आपको नींद ना आए। अगर आप एक ड्राइव में जा रहे हो और आपकी आंखें ऐसे हल्की फुल्की ब्लिंक होने लगती है, मतलब ऐसा हिलने लगता है, तो आपको क्या करना चाहिए? इसका मतलब है कि आप थकने वाले हो, इसलिए आपको रेस्ट करना चाहिए। फिर शराब के ऊपर कुछ सवाल आते हैं, जैसे कि आप शराब पी के गाड़ी चलाओगे तो बहुत ख़तरनाक है। क्यों? क्योंकि हम दूसरे ड्राइवरों का रिएक्शन टाइम स्लो हो जाता है, मतलब सुस्त हो जाता है, सोचने की शक्ति सुस्त हो जाती है। एक सवाल आता है अल्कोहल के ऊपर कि आप अल्कोहल पी के गाड़ी चला रहे हो तो ख़तरनाक हो सकता है। क्यों? क्योंकि हम दूसरे ड्राइवरों के रफ्तार के बारे में अंदाज़ा नहीं लगा पाते हैं, और क्या हो सकता है, हमारा जो सोचने का शक्ति है वो सुस्त हो जाता है, सोच नहीं पाएंगे हम ढंग से। अब देखिए, देखने और आराम से गाड़ी चलाने के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं। जैसे कि आपसे एक सवाल आता है, गाड़ी को स्लो करते टाइम आपको कहाँ तक देखना चाहिए? 12 से 15 सेकंड। वैसे हमें कितने सेकंड का फासला छोड़ना चाहिए? 2 सेकंड। मगर एक सवाल आता है, गाड़ी को स्लो करने के लिए, बड़ी गाड़ी को स्लो करने के लिए आपको कितने सेकंड का फासला चाहिए? 12 से 15 सेकंड। फिर एक सवाल आता है, आपको इस सिटी में जाते टाइम कहाँ तक देखना चाहिए? एक चौथाई ब्लॉक, एक आधा ब्लॉक और या फुल ब्लॉक, पूरा ब्लॉक। तो उसका आपका जवाब होना चाहिए एक पूरा ब्लॉक देखना चाहिए।
अब एग्ज़ाम में आग के ऊपर फायर, आग के ऊपर बहुत सवाल आते हैं, जैसे कि फायर एक्सटिंग्विशर, उसे हम बोलते हैं आग बुझाने वाला आला। उसका इस्तेमाल कब तक करना चाहिए? आग के जाने तक, धुएँ के जाने तक या सब चीज़ ठंडा होने तक? तो उसका आपका जवाब है सब चीज़ ठंडा होने तक हमको इसके इसका इस्तेमाल करना चाहिए। हमें एक इंजन की आग को बुझाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इंजन के लोअर पे मारिए, रेडिएटर मारिए और गाड़ी के नीचे से मारिए। जहाँ पे लिखा रहेगा गाड़ी के नीचे से भी मारिए, उसमें आंसर दबा देना आँखें बंद करके। आग लगने के तीन वजह क्या हैं? अब देखिए आप कंफ्यूज हो जाओगे, तीस, तीनों में एक जैसा लिखा रहेगा, मगर जिसमें लिखा रहेगा इलेक्ट्रिकल सिस्टम डैमेज हो जाए, मतलब बिजली के अवाम डैमेज हो जाए या टायरों फट जाए या ज़्यादा ब्रेक लगाने से आग लगता है। ठीक है, इलेक्ट्रिकल चीज़ें ख़राब हो जाएँ उसमें देखते ही लगा देना आंसर। अब वार्निंग लाइट और एक्सीडेंट के ऊपर, मतलब क्रैश, बहुत सारे सवाल आते हैं एक्सीडेंट के ऊपर। तो एक सवाल आता है, अगर दिन के टाइम पे अगर आपको हज़ार वार्निंग लाइट जलाना पड़े, क्यों जलाना चाहिए? जब आप कहीं पे रुके हुए या किसी कहीं पे खतरा बनने जा रहे हो तो आपको वार्निंग लाइट जलाना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है तो उस एरिया को कैसे महफूज बनाओगे? तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, आपको गाड़ी को साइड पे खड़ा कर देना चाहिए, रोड से उतार लें और हज़ार्ड वार्निंग लाइट जलाएँ गाड़ी का, हंगामी इशारे या इमरजेंसी लाइट जलाएँ और इमरजेंसी साइन जो त्रिकोण होते हैं वो आपको रखना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, उस एरिया में दोबारा कोई चोट या डैमेज नहीं हुए, इसलिए उस एरिया को महफूज बनाना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट किसी और गाड़ी के साथ हो जाता हो जाता है तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए? सिंपल जवाब है, पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए तो उस एरिया को कैसे महफूज बनाओगे? बहुत सारे आंसर लिखे होंगे मगर आपको कंफ्यूज करेंगे, बस सिंपल सा आंसर ढूंढना है। इमरजेंसी वार्निंग ट्रायंगल मतलब मुसल्लस जो त्रिकोण है वो रोड पे रखना है और हजार्ड वार्निंग लाइट आपको जलाना है, वो आंसर होगा तो उसमें क्लिक कर देना। एक्सीडेंट से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए? आपको आराम से गाड़ी चलाना चाहिए और ज़्यादा फासला रखना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और किसी को चोट लग जाती है तो आपको क्या करना चाहिए? गाड़ी हटाना चाहिए, नहीं हटाना चाहिए? नहीं हटाना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए, किसी को चोट लग जाती है तो हमें एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में इमरजेंसी सर्विस को बताना चाहिए। क्यों? इसलिए क्योंकि वो बिना किसी रुकावट आपके पास जल्दी से पहुँच सकें, बिना डिले के आपके पास पहुँच सकें। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? उसी जगह में दोबारा एक्सीडेंट नहीं हुए, इसलिए आपको वो एरिया, एरिया महफूज बनाना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है तो ऐसा करोगे तो ये जुर्म है या जुर्माना मिल सकता है। क्या? बिना रुके भग जाओगे तो। एक्सीडेंट होने के बाद आपको क्या करना चाहिए? गाड़ी को रोकना चाहिए और उस एरिया को महफूज बनाना चाहिए। अगर आपका गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और किसी को चोट नहीं लगती है तब आपको गाड़ी को मूव करना चाहिए। क्यों? ट्रैफिक को चलने देने के लिए, मतलब वहाँ पर खड़ा करोगे तो ट्रैफिक ब्लॉक हो जाएगा, आपको और फाइन मिलेगा, इसलिए ट्रैफिक को चलने देने के लिए आपको गाड़ी को हटा लेना चाहिए। अब देखिए, बड़ी गाड़ी में बस ड्राइवर के ऊपर भी बहुत सारे या बसों के ऊपर भी बहुत सारे सवाल आते हैं। मैंने आपको पहले बोला था कि छोटा गाड़ी बस का और ट्रक का मिक्स सवाल होता है, तो बस के ऊपर सवाल आएंगे तो कैसे आएंगे देखते हैं। बस ड्राइवर को पैसेंजर की सेफ्टी के लिए कब रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए? हर वक्त, तमाम हालात में रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। बस ड्राइवर को ट्रिप स्टार्ट करने से पहले क्या देखना चाहिए? पैसेंजर का जो उतरने का और चढ़ने की जो जगह है वो क्लियर होना चाहिए। बस स्टॉप से निकालते टाइम बस ड्राइवर को क्या करना चाहिए? करेक्ट इंडिकेटर डालना चाहिए और आराम से निकालना चाहिए। बस ड्राइवर को बस स्टॉप से निकालते टाइम क्या करना चाहिए? पैसेंजर के दरवाजे बंद कर लें और बार बार शीशे को चेक करना चाहिए। शीशों को हमें चेक करना चाहिए पैसेंजर की सेफ्टी के लिए। शीशों में देखना, जांचने का मतलब क्या होता है? आपको शीशों में क्या देखना चाहिए? आपके राइट साइड से कोई ओवरटेक तो नहीं कर रहा, आपको चेक करना चाहिए। बस ड्राइवर को पैसेंजर के लिए कब रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए? पहले भी मैंने आपको बताया था, हर वक्त। एक बस ड्राइवर को, सवाल बस इतना ही है, एक बस ड्राइवर, तो उसका जवाब यही है, हमेशा ध्यान रखना, ऐसे सवाल आते हैं हमेशा पैसेंजर की सेफ्टी के लिए देखना चाहिए। तो इसका जवाब भी वही है, पैसेंजर को कोई उतरने चढ़ने में कोई दिक्कत आ रही है, उस, उसकी पैसेंजर की हेल्प करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए। बस को चलाते टाइम आपको बार बार शीशों को चेक करना चाहिए, किस लिए? पैसेंजर की सेफ्टी के लिए। आपको कैसे पता चलेगा पार्किंग ब्रेक काम कर रहा है नहीं कर रहा है? आपको हल्के से गियर में आगे ले जाके पार्किंग ब्रेक में दबाना चाहिए और देखना चाहिए पार्किंग ब्रेक काम कर रहा है नहीं कर रहा, आपको पता चल जाएगा। बस ड्राइवर को ट्रक ड्राइवर के मुकाबले आराम से चलाना चाहिए। क्यों? क्योंकि क्या होता है, बस, बस में कौन होते हैं? लोग होते हैं। ट्रिप स्टार्ट करने से पहले बस ड्राइवर को क्या देख करना चाहिए? सीट, जो बस की सीटें होती हैं वो हिलना डुलना नहीं होना चाहिए, महफूज होना चाहिए। शीशों का एडजस्टमेंट कब करना चाहिए? एक बस का ट्रिप स्टार्ट होने से कबल, मतलब पहले हमें शीशों का एडजस्टमेंट करना चाहिए। बस के ड्राइवर को हमेशा अंदर के शीशों को चेक करना चाहिए। क्यों? क्योंकि कोई पैसेंजर को कोई मुश्किल है, कोई खतरा है, उससे चेक करने के लिए। अब देखिए गियर के ऊपर कुछ सवाल आते हैं, जैसे कि गियर हमें कब चेंज करना चाहिए? एक मोड़ आने से पहले, कबल मोड़ आने से। अब देखिए कुछ कंफ्यूजन करने वाले सवाल आते हैं, जैसे कि आपसे पूछा जाएगा अगला, अगर आप गलत इंजन के स्पीड पे गियर चेंज कर रहे हैं तो क्या ख़राब हो सकता है? क्लच ख़राब हो सकता है। ठीक है, अब अगला सवाल सुनते हैं। अगर आप अच्छी तरह बिना क्लच दबाए गियर चेंज करते हैं तो क्या ख़राब हो सकता है? ट्रांसमिशन ख़राब हो सकता है। ठीक है, गियर चेंज करने का टाइम आ गया, कैसे पता चलेगा? गाड़ी की स्पीड से और इंजन में से आवाज़ आना चालू होता है, तब पता चलता है कि गियर चेंज करने का टाइम आ गया। देखो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ब्लाइंड स्पॉट, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ब्लाइंड स्पॉट का मतलब होता है जो शीशों में नहीं दिखता है।
तो लेफ़्ट और राइट देखना चाहिए ब्लाइंड स्पॉट के लिए। और बड़ी गाड़ी में हमें कहाँ पे देखना मुश्किल होता है? देखिए, बड़ा गाड़ी का ड्राइवर मोस्टली हमारे ड्राइवर कहाँ बैठते हैं? लेफ़्ट में। तो हमारे लिए कहाँ देखना मुश्किल होता है? दाई तरफ़, राइट में देखना मुश्किल होता है। तो एग्ज़ाम में एक सवाल आता है कि अगर आपको एक आपकी लंबी सी गाड़ी है और आपको राइट में मुड़ना है तो क्या देखना चाहिए? आपके राइट तरफ़ से कोई ओवरटेक तो नहीं कर रहा, आपको चेक करना चाहिए। बड़ी गाड़ी को राइट में मोड़ते टाइम क्या हो सकता है? हमें बहुत मुश्किल हो सकती है बड़ी गाड़ी को राइट में मोड़ते टाइम मुश्किल, क्योंकि दिखता कम है। लेन चेंज करते टाइम आपको शीशों में क्या देखना चाहिए? आपके साइड में कोई है, आपके राइट साइड से आपको कोई ओवरटेक तो नहीं कर रहा, आपको चेक करना चाहिए। अगर आपके सामने से कोई बंदा आपकी लेन में ड्रिफ्ट हो जाता है, मतलब घुस जाता है, आपको कहाँ जाना चाहिए? थोड़ा सा राइट हो जाइए। फिर एक सवाल आता है, आप एक बड़ी गाड़ी चला रहे हो और डैश, एक छोटी गाड़ी डैश, तो मैंने आपको बता, पहले ही बता दिया, बड़ी गाड़ी को, बड़ी गाड़ी चला रहे हो तो छोटी गाड़ी कहाँ पर देखना मुश्किल होता है? राइट में मुश्किल होता है, मतलब दाई तरफ मुश्किल होता है। फिर देखिए, अब मैं स्पीड के बारे में आपको बताता हूँ। स्पीड और रुकने के बारे में एक सवाल आता है, तो हमेशा ध्यान रखना, अगर आप ज़्यादा स्पीड में चलाएंगे गाड़ी तो ज़्यादा टाइम लगेगा गाड़ी को रोकने के लिए। सिंपल सा फंडा है। 80 किलोमीटर पे आप चला रहे हो तो आपको कैसे चलाना चाहिए? 80 किलोमीटर पे जब आप चला रहे हो तो ऐसे चलाना चाहिए जिससे कि सब महफूज हो, सेफ हो, उस तरह चलाना चाहिए। अब स्किडिंग मतलब फिसलने के ऊपर एग्जाम में दो सवाल आते हैं, जैसे कि मेन वजह क्या है स्किड फिसलने का? जब आप स्टीयरिंग व्हील को बहुत खतरनाक तरीके से मोड़ रहे हो तो फिर गाड़ी फिसलने का डर रहता है। अगर आप गाड़ी चला रहे हो, आपने एक्सेलेरेटर पे पैर रखा हुआ और पहिया बहुत ज़्यादा घूम रहा है, आपको क्या करना चाहिए? एक्सेलेरेटर को छोड़ देना चाहिए, मतलब एक्सेलेरेटर से पैर हटा देना चाहिए। फिर देखिए इंडिकेटर के ऊपर सवाल आता है, जैसे कि सवाल है इंडिकेटर, आप एक मोड़ मोड़ को मोड़ लिया, इंडिकेटर कैसे पता चलेगा बंद हुआ नहीं? आपको चेक करना चाहिए हमेशा। इंडिकेटर अपने आप बंद हो जाएगा वो बात अलग है, मगर हमेशा चेक करना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि आप एक गाड़ी चला रहे हो और आप मोड़ मोड़ रहे हो तो आपको क्या करना चाहिए? इंडिकेटर काम करना चाहिए, इंडिकेटर कभी नहीं काम करना चाहिए, इंडिकेटर हमेशा काम करना चाहिए। उसका जवाब है इंडिकेटर हमेशा काम करना चाहिए, क्योंकि बड़ी गाड़ी को हमेशा अपने इंडिकेटर को काम करते हुए रखना चाहिए। फिर कंट्रोल के ऊपर एक सवाल आता है कि अगर आप एक हाथ से स्टीयरिंग व्हील पकड़ रहे हो और वो एक गड्ढे में फंस जाता है तो क्या हो सकता है? आपका कंट्रोल बिगड़ सकता है। उसका जवाब ये है। आप एक गाड़ियों के बीच में से गुजर रहे हो तो आपको क्या ध्यान में रखना है? गाड़ियों के बीच में से कौन आ सकते हैं? पैदल चलने वाले, तो पैदल चलने वालों का ध्यान रखना चाहिए। फिर पावर स्टीयरिंग के ऊपर एक सवाल आता है कि अगर आपकी गाड़ी में पावर स्टीयरिंग नहीं है तो कब मोड़ना चाहिए? कबल, पहले। फिर देखिए एटीट्यूड मतलब रवैया, आपके कैरेक्टर के ऊपर बहुत सवाल आता है। जैसे कि एक सवाल आता है कि जैसे कि आपको आराम से रोड पे चलाते रहने के लिए आपको क्या करना चाहिए? आपका जो रवैया पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक होना चाहिए। फिर एक सवाल आता है कि दूसरों का गुस्से का वजह ना बने, इसलिए आपको क्या करना चाहिए? अगर आपने कोई गलती करी है तो उसको मान लेना चाहिए, हाँ भाई मैंने गलती करी है।
फिर एक सवाल आता है, हमें आराम से तबीयत से गाड़ी चलाना चाहिए, क्यों? क्योंकि रोड पे बहुत सारे बंदे होते हैं, गाड़ियाँ होती हैं, इस वजह से। तो देखिए, ऐसे बहुत सारे सवाल आपको बड़ी गाड़ी में मिलेंगे। मैंने आपको पहले ही बता दिया, आपको बड़ी गाड़ी ये सवाल कंप्लीट करने से पहले छोटी गाड़ी के सवाल भी आपको कर लेना चाहिए। आप इस डिस्क्रिप्शन में मेरे वीडियो को चेक कर सकते हैं। आपको पहले वो देखना है और उसके बाद ये देखना है, जब भी आपको समझ में आएगा। देखिए, आपको कैसा लगा ये वीडियो, आप प्लीज़ यहाँ पे कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, इस चैनल को आगे बढ़ाइए, जिससे कि और लोगों को मदद मिल सके बड़ी गाड़ी में पास होने के लिए। बड़ी गाड़ी के जो सवाल होते हैं बहुत मुश्किल होते हैं। आपको इस वीडियो में एक टिप मिल गया होगा कि हाँ भाई कैसे कैसे सवाल आएंगे। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा और सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Thank you very much. आपको बेस्ट विशेस एग्ज़ाम के लिए।